महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री ashok chavan ने कांग्रेस पार्टी को अलविदा कह दिया है। उनके राजनीतिक करियर में उनके ऊपर Adarsh housing सोसाइटी स्कैम का आरोप लगा था। कहा जा रहा है कि आज कांग्रेस छोड़ने के पीछे कहीं ना कहीं ये Adarsh housing सोसाइटी स्कैम ही जिम्मेदार है, क्योंकि सीबीआई, ईडी अभी भी इस मामले की तहकीकात कर रही है। लेकिन जिन लोगों ने उस सोसाइटी में घर खरीदा था उनके क्या सेंटिमेंट्स है। भावेश पटेल इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं। कई सालों से Adarsh housing सोसाइटी को लेकर संघर्ष चल रहा है। आप लोगों ने वहां पर घर खरीदा था और आज भी लीगली उस घर के लिए आप लोग लड़ाई कर रहे हैं।
जी, सुप्रीम कोर्ट में अभी कुछ दिन में डेट है, तो हम लोग we are just waiting for the right justice. उम्मीद है कि हमको न्याय मिल जाएगा।
तकरीबन 2010 में ये पूरा मामला सामने आया, तब से लिटिगेशन हो, ये सारी चीज़ें हैं। तकरीबन 100 लोग हैं जो लोग ये संघर्ष कर रहे हैं। तो अभी तक आप कह सकते हैं कि कोर कमेटी ग्रुप है या किस तरह का लोग आपने इकट्ठा कर कर ये लीगल बैटल शुरू रखी?
कई सारे एलिगेशंस लगे थे, तो एलिगेशंस हमने एक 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 करके जो क्लैरिटी जो लानी थी आरटीआई के माध्यम से या डॉक्यूमेंटेशन के माध्यम से, सारी हमने क्लैरिटी लाके जो भी मेजोरिटी हमने विजय प्राप्त की है। और ये जो फाइनल केस है हमारा सुप्रीम कोर्ट में, इसमें भी हम काफ़ी पॉजिटिव हैं, हमको इसमें न्याय मिल जाएगा।
बिल्कुल। भावेश ये भी बता रहे थे कि कई ऐसे लोग हैं जो उस संघर्ष में जुड़े हुए थे या लोगों ने घर खरीदा, लेकिन अभी वो पास अवे हो चुके हैं। इनके फादर खुद अशोक पटेल, जो कि एक आप कह सकते हैं एक वॉइस रहा Adarsh housing सोसाइटी के जो रेसिडेंट्स हैं उनके इंटरेस्ट में, वो पास अवे हो चुके हैं डेढ़ साल पहले। अब अश-, आप कह सकते हैं भावेश जो है इस लड़ाई को आगे बढ़ा रहे हैं। जिस तरह से पॉलिटिकली पूरा चार्ज चीज़ें रहती हैं आदर्श को लेकर के, डिफेंस लैंड को लेकर के एलिगेशन इन्वॉल्व है, आपको लगता है, उम्मीद है, पॉजिटिव है, आपके जजमेंट आपके फेवर में आए?
इट इज़ वेरी लाइकली हम लोग को जजमेंट जो है हमारे फेवर में आ जाएगा। इसके मेन रीजंस है जो इसके जो, अ, इसमें जो एलिगेशंस लगे थे वो एक, मेनली बिना पुष्टि के किए गए थे, और जब कोर्ट में हमको टाइम टू टाइम जो भी न्याय मिलता गया है उसमें हम लोग ने काफ़ी मेहनत करके इसमें विजय प्राप्त की है।
बिल्कुल। तो एक तरफ आप कह सकते हैं पॉलिटिकल एलिगेशंस हैं ashok chavan पे, दूसरी तरफ Adarsh housing सोसाइटी के रेसिडेंट्स हैं जो आज भी कोर्ट में लीगली इस बैटल को लड़ रहे हैं और उम्मीद कर रहे हैं कि उनके हक का घर उन्हें प्राप्त होगा। कैमरा पर्सन वैभव कनगुटकर के साथ मुस्तफ़ा शेख, aaj tak.